My dear friends, it's a joy to see you this morning. प्यारे दोस्तों, आज आप से मिल कर खुशी हो रही है. Today's promise verse is taken from Psalm 34, 18. आज का प्रतिग्या वचन, भजन सहीता 34, वचन 18 से लिया गया है. The Lord is close to the broken-hearted. यहोवा तूटे मनवालों के समीप रहता है. And saves those who are crushed in spirit. और पिसे हुऊं का उधार करता है. वचन ऐसा कहता है. My friends, are you saying this verse defines me? दोसों, अगर आप कह रहे होंगे कि यह वचन मेरे बारे में कहता है? I'm crushed and I'm broken. मैं टूटा हुआ हुँ, मैं पिसा हुआ हुँ. I have nobody around me to comfort me. मुझे तसली देने के लिए मेरे पास कोई नहीं है. Nobody understands what I'm going through. मैं जिसमें से होकर गुजर रहा हुँ, कोई नहीं समझता. But my dear friends, लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, God is near to you and He's listening to your every word. परमेश्वर आपके बहुत करीब है, वो आपके हर एक शब्द को सुनता है. परमेश्वर ने नूग को जहास बनाने के लिए कहा था, तब वो इसी समस्या में से होकर गया. जब उस समय तक बारिश नहीं हुई, तो लोग उसका मज़ाग उड़ा रहे थे. उसे निराश करने लगे, उसके परिवार को नीचा दिखाने लगे, उन्हों ने उसे किसी भी बात में शामिल नहीं किया. उसे अकेला पन महसूस हुआ होगा. और वो अपनी आत्मा में पिस गया होगा. लेकिन उसने परमेश्वर के वचण पर विश्वास किया, और उसने जहास बनाना शुरू कर दिया. परमेश्वर ने उसके विश्वास का आधर किया और बारिश बरसाई. और बहुत बड़ी बाड़ आ गई. और उसे देश में चिन बना दिया. आज आप अपने आसपास देखकर ये कह रहे होंगे कि मैं तूट चुका हूँ, मैं पिस गया हूँ. परस्थितियों के कारण. परमेश्वर ने प्रतिग्या की है, परमेश्वर ने वाइदा किया है, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हो रहा. जैसे कि प्रभु ने मुझे छोड़ दिया है. लेकिन दोस्तों, प्रभु आपके करीब है और वो आपके शब्दों को सुनता है, वो अपनी प्रतिग्या को ज़रूर पूरा करेगा, इस समय वो आपके विश्वास और धीरज का आधर करेगा. तो दोस्तों इस वक्त हिम्मत रखिये. पर मेश्वर आपके बहुत करीब है. आज वो आपको तसली देगा. तो आए इससे ले लेते हैं और प्रात्ना करते हैं. प्रभु तो हमारे निकट है, इस प्रतिग्या के लिए धन्यवार. इस प्रोग्राम को देखने वाले हर एक तूटे दिल को तू तसली दे. इनके जीवन में जो कुछ भी हुआ है, बहुत कुछ हुआ होगा, इसलिए ये पिस गए होंगे. शाइद इने आर्थिक मुश्किले आई होंगी. शाइद ये समाज में अपना सिर नहीं उठा पा रहे होंगे. इनके परिवार में जो कुछ भी हुआ होगा, उसके कारण ये तूट चुके होंगे. शाइद ये अपना लोन नहीं चुका पा रहे होंगे. सोच रहे होंगे कि सब कुछ खत्म हो चुका है इसलिए निराश हुए होंगे लेकिन प्रभू तु दिखा कि तू इनके करीब है तूटे दिलवालों को तू तसली दे पिता जिन लोगों ने अपने प्रियाजनों को खो दिया है इनके अपने प्रेमी हातों से तसली दे इनके करीब आओ और इनहें सांतवना दे हर एक को इनहें आशिश दे और उजवल भविश्य दे जो तूने प्रतिग्या दी है इनके जीवन में पूरी हो जाए इनके जीवन में आशिशों की बर्शा देखे तेरे प्रतिग्या के चिन्हों को ये देखते चले जाएं इनहें देखने पाएं इस प्रतिग्या के लिए धन्यवाद इस प्रतिग्या के लिए धन्यवाद इनके जीवन में आशिशों की बर्शा देखे झाल